Atiq का सबसे बड़ा राजदार guddu muslim kaha hai? दोस्तों, atiq की हत्या के बाद से ही पुलिस अब उसकी पत्नी शाइस्ता और उसके राइट हैंड guddu muslim को ढूंढ रही है। दोनों ही फरार हैं। अब तक दोनों में से किसी का भी कोई पता नहीं लगा। ऐसे में सवाल सिर्फ यही है कि आखिर guddu muslim kaha hai? क्या गुड्डू और शाइस्ता साथ में है? असल में गुड्डू की लोकेशन बार-बार चेंज हो रही है। कभी तो उसकी लोकेशन उड़ीसा दिखाई देती है, कभी कर्नाटक, और अब एक नई लोकेशन पर गुड्डू को ट्रैक किया गया है। हर बार एक नई लोकेशन की वजह से STF के लिए गुड्डू एक पहेली बन चुका है। सबसे पहले खबर आई थी कि guddu muslim को महाराष्ट्र के नासिक में देखा गया। ये फोटो भी वायरल हुई थी, जिसको लेकर कहा गया था कि बाइक पर पीछे बैठा ये शख्स guddu muslim है। लेकिन जैसे ही STF की टीम वहां पहुंची, guddu muslim वहां से भाग चुका था। गुड्डू को पकड़ने में यूपी STF की टीम नाकाम साबित हुई। अब तक नासिक से निकलकर गुड्डू छत्तीसगढ़ पहुंच चुका था। टीम जब छत्तीसगढ़ पहुंची तो यहां से भी guddu muslim पुलिस के पंजे से बच निकला। फिर उसके कर्नाटक में होने की खबर भी आई। दोस्तों, गुड्डू बार-बार लोकेशन चेंज करने के लिए बार-बार अपना हुलिया भी बदल रहा है, जिसकी वजह से उसको पहचानना मुश्किल हो रहा है। उधर शाइस्ता भी फरार है। प्रयागराज में शाइस्ता के मायके का घर भी पूरी तरह से खाली पड़ा है। वहां से शाइस्ता का परिवार भी गायब है। इसलिए अब कहा जा रहा है कि हो सकता है कि guddu muslim शाइस्ता के साथ ही कहीं छुपा बैठा हो, क्योंकि बेटे असद के एनकाउंटर के साथ ही पति और देवर की हत्या के बाद भी शाइस्ता का सामने न आना कोई छोटी बात नहीं है। इसी बीच अब खबर आ रही है कि guddu muslim को बंगाल के मुर्शिदाबाद में देखा गया है। खबर ये भी है कि जांच एजेंसियां गुड्डू के काफी करीब पहुंच चुकी हैं। एजेंसियों को जानकारी मिली है कि guddu muslim पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद या उसके आसपास की किसी जगह पर छिपा हुआ बैठा है। इस इंफॉर्मेशन की वजह से टीम पिछले तीन दिनों से पश्चिम बंगाल में कई जगहों पर छापे भी मार चुकी है। हो सकता है यही शाइस्ता भी हो, इसीलिए छापेमारी कर रही टीम में महिला कर्मियों को भी रखा गया है। दोस्तों, आपको बता दें, जब atiq का भाई अशरफ फरार था तब वो भी कई दिन तक पश्चिम बंगाल में ही छुपा हुआ था, क्योंकि atiq के गैंग की जड़ें यहाँ भी फैली हुई हैं। इसीलिए हो सकता है यही वजह हो कि गुड्डू ने भी बंगाल को अपना ठिकाना चुना, ताकि वो और शाइस्ता मिलकर आगे की प्लानिंग कर सके। हालांकि अब पुलिस का कहना है कि जल्द ही guddu muslim पकड़ में आने वाला है और अगर गुड्डू पकड़ा गया तो शाइस्ता का बच पाना भी मुश्किल है। atiq हत्याकांड से जुड़ी हर अपडेट के लिए देखते रहिए ulta chasma uc। नमस्कार।